नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel CTET and TETs preparation में। और आज के इस वीडियो में मैं थार्नडाइक का प्रयास एवं त्रुटि सिद्धांत को बताऊंगी। तो आइए चलते हैं, शुरू करते हैं थार्नडाइक का प्रयास एवं त्रुटि सिद्धांत। थार्नडाइक का जो ये अधिगम का सिद्धांत है, इसको हम लोग और भी नामों से जानते हैं, जैसे प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत, उद्दीपक अनुक्रिया का सिद्धांत, संयोजनवाद सिद्धांत तथा अधिगम का संबंध सिद्धांत। इन सभी नामों से हम लोग थार्नडाइक के प्रयास एवं त्रुटि सिद्धांत को जानते हैं। तो थार्नडाइक ने ये प्रयोग कैसे किया, सबसे पहले हम लोग इसको देखते हैं। तो थार्नडाइक ने अपने अधिगम सिद्धांत से संबंधित एक प्रयोग एक बिल्ली पर किया। उसने एक भूखी बिल्ली को एक विशेष प्रकार के संदूक में बंद कर दिया और इस संदूक का दरवाज़ा एक खटके अथवा चटकनी के दबने से खुलता था। संदूक के बाहर एक मछली का टुकड़ा इस प्रकार रखा कि अंदर से बिल्ली को वह स्पष्ट दिखाई पड़े और भूखी बिल्ली के लिए मछली का टुकड़ा एक उद्दीपक का कार्य करता था। इस टुकड़े को देखकर संदूक में बंद बिल्ली ने अनुक्रिया प्रारंभ कर दिया और बिल्ली बाहर निकलने के लिए कई प्रयत्न किए। काफ़ी देर तक बिल्ली संदूक के अंदर ही उछलती कूदती रही तथा उसने अनेक अनुक्रियाएं प्रयत्न तथा भूल के आधार पर की। एक बार संजोगवश बिल्ली का पंजा संदूक के दरवाजे पर पड़ा और वह खुल गया। बिल्ली ने बाहर रखा हुआ मछली का टुकड़ा खा लिया। तो कैसे बिल्ली यहाँ पे बार बार प्रयत्न करके भूल से ही, लेकिन बिल्ली का पंजा संदूक के दरवाजे पर पड़ गया और वह खुल गया और बिल्ली बाहर आके मछली का टुकड़ा खा लेती है। उसके बाद थार्नडाइक ने क्या किया, उस, उसके बाद थार्नडाइक ने इस प्रयोग को फिर से दोहराया। उसने उसी बिल्ली को भूखा रखकर उसी संदूक में बंद किया। जिस बिल्ली को पहले भूखा रख के संदूक में बंद किया था, ठीक उसी बिल्ली को फिर से भूखा रख के उसी संदूक में बंद कर दिया। बिल्ली ने फिर पहले जैसे अनुक्रिया प्रारंभ की तथा संयोगवश उसका पंजा फिर संदूक के दरवाजे पर पड़ा। जैसे पहली बार गलती से ही उसका, भूल से ही उसका पंजा संदूक के दरवाजे पर पड़ा था, ठीक उसी तरह फिर से उसका पंजा संदूक के दरवाजे पर पड़ा और वह बाहर निकलकर मछली का टुकड़ा पाने में कामयाब हो गई। इस प्रकार थार्नडाइक ने इस प्रयोग को कई बार दोहराया। बहुत बार थार्नडाइक ने इस प्रयोग को किया। जैसे जैसे प्रयोगों की संख्या बढ़ती गई, वैसे वैसे ही बिल्ली का कम प्रयास तथा कम भूल करती हुई बाहर निकलती रही। जैसे जैसे समय बीतता गया, बिल्ली धीरे धीरे कम गलती करने लगी और फिर क्या होता है कि बिल्ली की गलत अनुक्रिया में धीरे धीरे कमी होती रही। अंत में एक समय ऐसा आया कि जब बिल्ली बिना कोई भूल किए संदूक का दरवाज़ा खोलना सीख गई और उसके बाद बिल्ली समझ जाती है कि इस पे पैर डालने से संदूक का दरवाज़ा खुल जाएगा। तो इस प्रयोग के आधार पर थार्नडाइक ने अधिगम के प्रयत्न एवं त्रुटि के सिद्धांत का प्रतिपादन किया। इसके अनुसार सीखने की प्रक्रिया में व्यक्ति गलतियाँ तो कर सकता है, किंतु बार बार किए गए प्रयासों से बाद में वह सीखने में सफल भी हो जाता है। इस प्रक्रिया में उद्दीपक की भी प्रमुख भूमिका होती है। उद्दीपक व्यक्ति को सीखने के लिए प्रेरित करता है। तो आइए देखते हैं कि थार्नडाइक ने जो ये प्रयोग किया, इस प्रयोग के सिद्धांत का हम शैक्षिक महत्व क्या क्या है। थार्नडाइक के सिद्धांत का शैक्षिक महत्व। शिक्षक इस सिद्धांत के द्वारा ही समझते हैं कि बालिक, बालक विभिन्न कौशलों को सीखने की प्रक्रिया में गलतियाँ कर सकता है। शिक्षक इसी सिद्धांत के द्वारा समझते हैं कि बालक सीखने के कौशलों में सीखने की प्रक्रिया में गलतियाँ कर सकता है। दूसरा है, इस सिद्धांत के आधार पर बालकों को सीखने के लिए प्रेरित किया जा सकता है। क्या है, फिर से इसको हम दोहराते हैं। इस सिद्धांत के आधार पर बालक को सीखने के लिए अभिप्रेरित करने पर जोर दिया जा सकता है। तीसरा है, इस सिद्धांत के आधार पर बार बार के अभ्यास से बालक को आदतों में सुधार किया जा सकता है एवं उसकी गलतियों को कम किया जा सकता है। इसके बाद है, यह सिद्धांत बताता है कि सीखने हेतु कार्य का दोहराना आवश्यक है। तो यहाँ पे ये टॉपिक हमारा समाप्त होता है। आगे के वीडियोस में मैं और भी इम्पोर्टेंट टॉपिक को लेकर आती रहूँगी। इसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिले। और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।